तो चलिए दोस्तों, आज हम यहाँ पे जानेंगे कि lnmu में कौन कौन से कॉलेज जो हैं प्राइवेट हैं और कौन कौन से कॉलेज गवर्नमेंट हैं। तो कोई भी किसी भी यूनिवर्सिटी का या फिर कोई भी कॉलेज का पता करना हो तो इसी तरह से आप पता करिएगा। तो चलिए हम बता देते हैं कैसे पता करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, तो यहाँ पे देखिए about lnmu। lnmu क्या है तो पहले ये हम बता देते हैं। lalit narayan mithila university है जो कि बिहार का एक विश्वविद्यालय है जो उत्तर बिहार में स्थित है। एक सार्वजनिक विश्वविद्यालय है। मिथिला विश्वविद्यालय का मुख्यतः मुख्यालय दरभंगा। यह विश्वविद्यालय सन 5 अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर में आरंभ हुआ था। वर्तमान में lalit narayan mithila विश्वविद्यालय के अंतर्गत 78 महाविद्यालय आते हैं जो, जो कि 4 जिले में अवस्थित है। इसके अंतर्गत जो है 78 विद्यालय आते हैं, महाविद्यालय आते हैं जो 4 जिले में अवस्थित है। तो कौन कौन सा जिला है तो ये तो आप लोग जानते ही होंगे। दरभंगा है, समस्तीपुर है, बेगूसराय और सॉरी यहाँ पे मोतिहारी आ गया, यहाँ पे मधुबनी होना चाहिए, यहाँ पे मधुबनी, तो टाइपिंग मिस्टेक हो गई है थोड़ी, वहाँ पे मधुबनी हो जाएगी। फिर उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे इसमें कौन कौन से पढ़ाई होते हैं, तो B com, B S C, B Ed, L L B और एम बी एस जैसे कार्यक्रम के अंतर्गत स्नातक, M S, S S C, M B A, इस तरह के बहुत से पढ़ाई होते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे किसी भी तरह का आपको क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। और क्वेश्चन यहाँ पे जो होता है नॉर्मली क्वेश्चन, आगे फिर हम आपको बताएंगे government college कौन सा है, कौन सा private college है। तो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन जैसे कि where is lnmu, तो lnmu university is in Darbhanga, Bihar north. उसका what is the full form of lnmu, answer इसका हो जाएगा lnmu full form is lalit narayan mithila university. How many UG college have lnmu, UG का जो पढ़ाया था जो कि यूजी के अंतर्गत क्या आता है, तो ये आप समझ लीजिए यूजी और पीजी में क्या अंतर है। तो यूजी और पीजी में क्या अंतर है, तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे बोल रहा है 78 यूजी कॉलेज, यानी कि यूजी क्या है, तो यूजी के अंतर्गत जो है यूजी, इसके अंतर्गत जो बीए, बीएससी और बीकॉम ये सब जो करते हैं ये यूजी के अंतर्गत आते हैं। और इसका जो कोर्स है 3 साल का कोर्स होता है यूजी का। और पीजी के अंतर्गत क्या आता है, पीजी के अंतर्गत एमए इस तरह से आते हैं ये सब कोर्स, और इसका कोर्स 2 साल का होता है। तो इस तरह से यूजी और पीजी होता है। तो यूजी हो गया अंडर ग्रेजुएट और पीजी हो गया पोस्ट ग्रेजुएट। तो ये आप समझ लिए। चलिए हम नेक्स्ट यहाँ पे, और पीजी के अंतर्गत जो है 10 कॉलेज आते हैं और यूजी में आते हैं 78 कॉलेज। तो इस तरह से देख लीजिए कौन कौन से कॉलेज you PG में, कौन कौन से यूजी में। तो चलिए हम बताते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे देख लीजिए आगे नीचे स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पे देख लीजिए how many PG college, तो यहाँ पे दस पीजी कॉलेज। और उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए कौन कौन सा सब्जेक्ट हो रहा है, तो ये सब्जेक्ट आप देख सकते हैं। बीए में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। बीएससी में कौन से आते हैं, बीकॉम में कौन से आते हैं, और उसके बाद एमए में, एमएससी में, एमकॉम में। तो इस तरह से अब देखिए यहाँ पे बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन से कॉलेज हैं। In this Begusarai district there is five constituent college and four affiliated college, total nine college, line nine college है lnmu का बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में। तो कौन कौन से यहाँ पे आप चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, वो आपको हम नेक्स्ट बताएंगे। उसके बाद यहाँ पे दरभंगा में देख लीजिए तेरह और बारह हो गया, पच्चीस कॉलेज दरभंगा में। और उसके बाद यहाँ पे अभी बता देंगे आपको कौन सा government college है और कौन सा private college है। और समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट में जो बारह और दस यानी कि तेईस कॉलेज है। और मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में जो हो गया तेरह और नौ यानी कि बाईस कॉलेज है मधुबनी में, टोटल हो गया सेवेंटी एट कॉलेज। तो यहाँ पे देख लीजिए अब बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में कॉन्स्टिट्यूएंट और उसके बाद अफिलिएटेड, अफिलिएट कॉलेज कौन कौन सा है, तो यहाँ पे देख सकते हैं GD college Begusarai, S B S S, S K M, A P S M, ये चारों जो और आर सी एस, तो ये इधर पाँच हो गए। और उसके बाद इधर हो गए R C S S, B Ed, R B S, R K A L law college, Mahant Ram Jeevan Das college यानी कि एम आर जे डी। तो इधर का जो हो जाएगा यहाँ पे आप देख लीजिए, ये इसमें आ जाएगा government college, ये गवर्नमेंट हो जाएगा, ये हो जाएगा private college. तो ये आपको ध्यान रखना है। तो government college यहाँ पे देख लीजिए G D college, S B S S, S K M, A P S M और आर सी एस, ये सब government college हो गया। और यहाँ पे private college हो गया R C S college, R B S college, R K A college और एम आर जे डी college, ये सब हो गए private college. और आगे हम देख लेंगे यहाँ पे दरभंगा में, दरभंगा में भी सेम उसी तरह है। तो C M, C M college हो गया यहाँ पे, C M college government college, M G college private, C M science हो गया गवर्नमेंट और आर बी जे कॉलेज ये हो गया प्राइवेट, सी एम लॉ हो गया गवर्नमेंट और एल सी एस हो गया यहाँ पे प्राइवेट, मारवाड़ी कॉलेज हो गया गवर्नमेंट और एन झा महिला ये हो गया private, M R M college Darbhanga ये गवर्नमेंट और वेरा कॉलेज ये private. K S college government तो एम एम कॉलेज प्राइवेट, और एम के कॉलेज लहरिया तो ये गवर्नमेंट हो गया, M M T M M T M college ये हो गया private college, Millat college Laheriasarai में ये हो गया government college, तो M R S M college हो गया private college, M L S M हो गया गवर्नमेंट, तो M A M M college हो गया प्राइवेट। तो इसी तरह आप यहाँ पे देख लीजिए बी एम कॉलेज गवर्नमेंट, तो S B S S B C तो ये हो गया S B college private, M K S government, Q A college private, J K college government तो J D college private, J N college government. इस तरह से हो गया दरभंगा का। और इसका लिस्ट अगर आप चाहते हैं तो नीचे यहाँ पे इस नंबर पे आप मैसेज कर दीजिए, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, इस नंबर पे आप मैसेज कर दीजिए, आपको ग्रुप में भी ऐड कर दिया जाएगा, lnmu के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो इसमें क्या-क्या आपको लिख के देना है, अपना कॉलेज नेम ग्रुप में ऐड होने के लिए, अपना नेम, सेशन, इतना आपको लिख के मैसेज करना है, तो आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। तो आप नेक्स्ट देख लीजिए मधुबनी में कौन से कॉलेज है। आर के कॉलेज जो है गवर्नमेंट है, तो डी एन वाई कॉलेज हो गया private, J N college government, A S H A H S A college private, R N college government, P D K J college private. उसी तरह B M college government, S N M college private, K B S C college government, तो P L M college private, J M P D L और L N J college government, S M J और लूतन झा कॉलेज प्राइवेट। उसके बाद M L S M H P S college government, तो आर एन जी और J D college, J D G S college हो गया यहाँ पे प्राइवेट। इस तरह आप यहाँ पे एस एम जे कॉलेज और सी एम बी कॉलेज हो गया गवर्नमेंट, और D B college, B S J college ये हो गया गवर्नमेंट। इसी तरह आप लास्ट बच गए यहाँ पे समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट में, तो इसमें देख लीजिए आप Samastipur college Samastipur, R N R government हो गया, एस के कॉलेज और के एस आर कॉलेज प्राइवेट हो गया। उसी तरह B R college, women's college government, इधर इधर हो गया एस एम आर सी के कॉलेज और G K P D college private, A N D college, R B S Anandpur ये हो गया प्राइवेट गवर्नमेंट, सॉरी गवर्नमेंट। और ये Sant Kabir R L S R M D college ये हो गया प्राइवेट। इसी तरह आर बी कॉलेज और यूपी कॉलेज पूसा ये हो गया।
गवर्नमेंट और इधर विधि और उसके बाद एम एन डी कॉलेज ये हो गया प्राइवेट। इधर यू आर कॉलेज और डी वी के एन हो गया गवर्नमेंट और सी आर कॉलेज और R I H E college यहाँ पे ये हो गया प्राइवेट। इसी तरह यहाँ पे डॉक्टर एल के वी डी और जी एम आर डी हो गया गवर्नमेंट, तो इधर B V K V college हो गया प्राइवेट। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख लीजिए पीजी का कौन कौन सा कॉलेज होता है जिसमें के अंतर्गत M A M S C M com किया जाता है, तो इसके अंतर्गत कितने कॉलेज आते हैं तो ये आप देख लीजिए। L N U campus Darbhanga first college हो गया और C M college Darbhanga second college, M L S M college Darbhanga third college, C M science college Darbhanga fourth, चार पाँच नंबर में एम आर महिला college Darbhanga, Samastipur college Samastipur, B R B college Samastipur, R B college Dalsinghsarai Samastipur, G D college Begusarai, R K college Madhubani. यानी कि मधुबनी में एक है, बेगूसराय में भी एक है और समस्तीपुर का तीन है और दरभंगा का पाँच है। इस तरह से आप इसको देख सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, ग्रुप में आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।